हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी को सुप्रभात, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। बच्चों, ट्वेल्थ Accountancy में हम अभ्यास प्रश्न 2024 जो Accountancy का पेपर आया हुआ है ए सेट, उसको हम हल कर रहे हैं। ये पहले वाले वीडियो में मैंने आप लोगों को करीब क्वेश्चन नंबर 20 तक के जो भी प्रैक्टिकल क्वेश्चन थे, अकाउंट थे, वो हमने हल किए थे। ये वाला क्वेश्चन हो गया था। अब हमारा 20 नंबर में अथवा जो क्वेश्चन जो था, अथवा में जो आया हुआ है उसको हमें देखना है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हमारी क्लास। देखिए 20 नंबर का जो अथवा है उसमें दिया है ए और बी एक फर्म में साझेदार है। 1 जनवरी 17 को उनकी पूंजी है 25,000 और 20,000। उन्हें पूंजी पर 8% वार्षिक दर से ब्याज दिया जाता है। देखिए अब यहाँ पर हमें उन चीजों को अंडरलाइन करते जाता है जाना है भाई। एक तो 1 जनवरी 2017 को उनकी पूंजी कितनी है, 25,000 और 20,000, और उनकी पूंजी पर 8% वार्षिक दर से ब्याज दिया जाता है। तो जब भी हम लाभ हानि नियोजन खाता तैयार करने वाला प्रश्न है तो उस पर हमें पूंजी पर ब्याज देना है। फिर है उनके आहरणों पर 12% वार्षिक ब्याज लगाया जाता है। अब प्रश्न में ये जब आहरण पर ब्याज की दर दी हुई हो तब हमें प्रश्न के अंत में ये देखना चाहिए कि उन्होंने आहरण पर ब्याज यदि निकाल कर दिया है तो फिर इसका कोई मतलब नहीं होता, आपको सीधे आहरण पर ब्याज जो निकाला हुआ है वो लिख देना है। फिर ये ए ने 1 जुलाई 2017 को 10,000 रुपए 6% वार्षिक दर पर फर्म को ऋण दिया। मतलब यहाँ पर हमें ए के ऋण पर ब्याज देना है और कब से देना है, 1 जुलाई से देना है हमें। <clears throat> फिर है बी को 5,000 रुपए वेतन पाने का अधिकार है। अब यहाँ पर बी को 5,000 रुपए वेतन पाने का अधिकार है तो ये 5,000 रुपए वार्षिक है। ठीक, उनके आहरण पर ब्याज 600 और 500 रुपए लगाया गया। 31 दिसंबर 2017 को समाप्त होने वाले वर्ष, मतलब वर्ष कब समाप्त हो रहा है, 31 दिसंबर को। लाभ समायोजन के पूर्व कितना है, 25,000 रुपए का लाभ था। लाभ हानि नियोजन खाता तैयार कीजिए। अब हमें मालूम है लाभ हानि नियोजन खाते में क्या-क्या होता है। क्रेडिट साइड में हम शुद्ध लाभ लिखते हैं, ये जो आया है 25,000 रुपये। फिर आहरण पर ब्याज वो भी क्रेडिट साइड में लिखते हैं तो 600 और 500 ये लिखेंगे। डेबिट में हम पूंजी पर ब्याज देंगे 8%, फिर बी को वेतन देंगे 5,000 रुपये और ए के ऋण पर ब्याज देंगे 6 महीने का, जुलाई से दिसंबर तक का। और जो भी लाभ आएगा वो लाभ को हम फिर यहाँ पर उनका जो लाभ हानि अनुपात दिया है नहीं दिया है तो फिर समान अनुपात में हम उसे बांट देंगे। बहुत ही अच्छा सिंपल और सादा सा क्वेश्चन है, इसे हम हल करेंगे। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं। लाभ हानि नियोजन खाता ये हमें बनाना है। क्वेश्चन नंबर हमारा कौन सा है, 20।
तो लाभ हानि नियोजन खाता एक प्रश्न आपको एग्जाम में जरूर मिलेगा और ये हमें दिमाग में होना चाहिए कि ये किस प्रकार से बनाया जाता है, इसमें क्या-क्या होता है। तो क्रेडिट में आपको दो चीजें लिखना होती है, एक शुद्ध लाभ जो लाभ हानि खाते से लाया गया और दूसरा आहरण पर ब्याज। ऐसी दो चीजें उसके अंदर लिखी जाती है। ठीक है, चलिए सबसे पहले हम लिखेंगे लाभ हानि नियोजन खाता। एक प्रश्न आया था ऑब्जेक्टिव में कि लाभ का बंटवारा करने के लिए, साझेदारों में लाभ का बंटवारा करने के लिए कौन सा खाता बनाया जाता है। इकतीस दिसंबर 2017 को हम बना रहे हैं। विवरण, राशि, विवरण और राशि। अब सबसे पहले तो यहाँ पर आप शेष लाए, किसका शेष लेकर के आएंगे? आप यहाँ पर लिखेंगे लाभ हानि खाता। भाई लाभ हानि खाते से आप लाभ हानि नियोजन खाते में आ रहे हैं और क्या लेकर आ रहे हैं? आप ला रहे हैं शुद्ध लाभ। ये लाभ हानि खाते का जो शुद्ध लाभ है वो शुद्ध लाभ हम इस खाते में लेकर आ रहे हैं, तो लाभ हानि खाता क्या हो गया? क्रेडिट हो गया। और किससे क्रेडिट हो रहा है? जो शुद्ध लाभ है उसमें। शुद्ध लाभ कितना है? पच्चीस हजार रुपए है। ठीक, अब क्रेडिट साइड में एक और चीज क्या लिखी जाती है? आहरण पर ब्याज। यदि उस प्रश्न के अंदर आहरण पर ब्याज दिया है तो हमें आहरण पर ब्याज को यहां पर लिखना होगा। कौन कौन है? ए और बी। कितना है आहरण पर ब्याज उनको निकाल के हमें दिया है उन्होंने 600 और 500, तो यहां पर हो गया 1100। ठीक, अब डेबिट साइड में क्या क्या आता है? एक तो आता है पूंजी पर ब्याज, जैसे प्रश्न के अकॉर्डिंग हमें दिया है कि उनको पूंजी पर ब्याज 8% वार्षिक की दर से हमें देना है। तो पूंजी पर ब्याज हम निकालेंगे। ए की पूंजी कितनी है? ए की पूंजी है 25,000 और 25,000 की पूंजी पर हमें 8% की दर से ब्याज देना है, तो ये कितना हो जाएगा? पच्चीस अट्ठे दो सौ और एक और जीरो जुड़ गया, मतलब ये हो गया हमारा 2000 ए का पूंजी पर ब्याज आ रहा है। और बी की पूंजी है 20,000, 20,000 का 8%, ये 200 गुणित 8 मतलब 1600 हो गया, तो ये हो गया 2000 और 1600।
दो हजार और सोलह सौ, तो ये हो जाएगा तीन हजार छः सौ। ठीक है, ये पूंजी पर ब्याज हमने दे दिया। दूसरा बी का वेतन, बी को क्या दिया जाता है? वेतन दिया जाता है। और बी को वेतन जो दिया जाता है पाँच हजार रुपये प्रति वर्ष दिया जाता है, क्योंकि इस प्रश्न के अंदर, इस क्वेश्चन पेपर के अंदर प्रिंट नहीं हुआ है वो, लेकिन वो पाँच हजार रुपये वार्षिक है। क्यों? क्योंकि आप यदि मंथली यदि जोड़ोगे तो बारह पंजे साठ हजार, तो आपका लाभ कम पड़ जाएगा। <clears throat> अब आगे है, किसने लोन दिया है? ए के ऋण पर ब्याज। ए ने फर्म को ऋण दिया है और उसके ऋण पर हमें ब्याज देना है। और उसने फर्म को ऋण कब दिया? एक जुलाई 2017, और कितने का दिया? दस हजार का। तो हमें ऋण पर ब्याज कब से निकालना है? एक जुलाई से इकतीस दिसंबर तक। तो जुलाई से दिसंबर आप गिनोगे तो छह माह, और दस हजार रुपये का ऋण दिया है, छह प्रतिशत की दर से छह माह का कितना निकलेगा? सौ गुणित बारह, छह दोनों बारह, दो तिया छः, तो सौ गुणित तीन मतलब तीन सौ रुपये। तो उसके आहरण ऋण पर ब्याज कितना हो गया? तीन सौ हो गया। बस हमारा जो सवाल ये हल हो गया। अब आपको केवल बचा हुआ लाभ निकालना है और उस लाभ को ए और बी में समान अनुपात में बांट देना है। अब देखिए पच्चीस हजार और ग्यारह सौ, ये हो गया छब्बीस हजार एक सौ। इधर भी लिख दो छब्बीस हजार एक सौ। इधर का कितना है? पांच तीन आठ हजार नौ सौ। तो छब्बीस हजार एक सौ में से आप आठ हजार नौ सौ माइनस कर दो, तो ग्यारह में से नौ गया दो, पंद्रह में से आठ गया सात और एक, कितना बचा? सत्रह हजार दो सौ। सत्रह हजार दो सौ, ये क्या आ गया आपका? सत्रह हजार दो सौ, ये आ गया लाभ। और इस लाभ को हम कहां पर ट्रांसफर करते हैं? साझेदारों के पूंजी खाते में। तो ये बोर्ड परीक्षा के हिसाब से मैं आपको करवा रहा हूं, है ना, और इसलिए आपको पूरा पूरा सिस्टमेटिक करना है। यहाँ पर लिखना भी है, ये लाभ जो है ये कहां पर जाएगा? साझेदारों के पूंजी खाते में जाएगा। अब ये लाभ कितना है? सत्रह हजार दो सौ। सत्रह हजार दो सौ रुपए को हमें ए और बी में बांटना है, तो सत्रह हजार दो सौ। अब बराबर बराबर बांटने के लिए क्या करेंगे, तो ये कितना हो जाएगा?
सत्रह हजार का आधा आठ हजार पाँच सौ और दो सौ का आधा सौ, मतलब एक हिस्से में कितना आ जाएगा आठ हजार छः सौ और बी के हिस्से में कितना आ जाएगा आठ हजार छः सौ। ये दोनों को जो लाभ है उस लाभ का बंटवारा हमने कर दिया आठ हजार छः सौ और आठ हजार छः सौ। ये बन गया हमारा लाभ हानि नियोजन खाता। आपको एक दिमाग के अंदर एक पिक्चर तैयार कर लेना है कि लाभ हानि नियोजन खाता बनाना है, मतलब इधर शुद्ध लाभ लिखेंगे क्रेडिट में, आहरण पर ब्याज यदि दिया है तो निकालें लिखेंगे, पूंजी पर ब्याज दिया जाता है, वेतन दिया जाता है, ऋण पर ब्याज दिया जाता है, और जो बचा हुआ जो लाभ होता है वो उनके लाभ हानि जो वितरण खाते में बांट दिया जाता है। ये एकदम सिंपल क्वेश्चन, इसमें उन्होंने सारी बातें शामिल कर ली। ठीक है, बहुत ही अच्छा और बेस्ट क्वेश्चन था। इसको यदि हम हमारे दिमाग में पिक्चर बना लेंगे कि लाभ हानि नियोजन खाते में क्या क्या मदें लिखी जाती है, तो इसमें सारी मदें आ गई। क्लियर? चलिए अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है 21, इसमें दिया है ख्याति निकालने का है कि 1 जनवरी 2019 को ख्याति का मूल्यांकन विगत चार वर्ष, ख्याति का मूल्यांकन विगत चार वर्षों के औसत लाभ के ढाई वर्षीय क्रय के आधार पर करना है। विगत वर्षों के लाभ हानि नीचे दिए गए हैं। 2015 में 30,000 का लॉस हुआ, 2016 में 20,000 का प्रॉफिट हुआ, 2017 में 28,000 का प्रॉफिट हुआ, 2019 में 32,000 का प्रॉफिट और दो हज़ार अट्ठारह में 32 और 19 में 40,000 का प्रॉफिट हुआ। ठीक है, अब यहाँ पर आपको एक चीज ध्यान से देखना है। क्या देखना है? हमें ख्याति का मूल्यांकन कब करना है? 1 जनवरी 2019 को। ठीक है, अब <clears throat> लास्ट ईयर के चार वर्षों का औसत लाभ, अब लास्ट चार ईयर कौन से आएंगे यहां से, तो 40, 32, 28 और 20। ठीक है, गत चार वर्षों के हमें क्रय के आधार पर हमें ख्याति का मूल्यांकन करना है 2019। ठीक है, तो 1 जनवरी 19 को यदि हम कर रहे हैं ख्याति का मूल्यांकन, देखो प्रश्न में कुछ न कुछ हो सकता है, मिस्टेक हो सकती है।
अब भाई लाभ तो कब पता चलेगा, वर्ष के अंत में पता चलेगा। हम 1 जनवरी 2019 को ख्याति का मूल्यांकन विगत 4 वर्षों के औसत लाभ के आधार पर कर रहे हैं। विगत मतलब गत 4 वर्ष, तो यहाँ पर 2018, 17, 16 और 15 हमें इसको गिनना है। 2019 को हमें नहीं गिनना है, क्योंकि 2019 में तो हमें 1 जनवरी को ख्याति का मूल्यांकन करना है। अब 1 जनवरी 2019 को प्रॉफिट कहाँ से हो जाएगा? प्रॉफिट तो वर्ष के अंत में पता चलेगा। इसका मतलब 18 का, 17 का, 16 का और 15 का, पिछले 4 वर्ष का हमें लाभ लेना है। तो 30, 20, 28 और 32, ठीक है। तो इस आधार पर हम गत 4 वर्षों के लाभ के आधार पर हम ख्याति का मूल्यांकन करने वाले हैं। तो क्वेश्चन नंबर 21, ख्याति के ख्याति का मूल्यांकन, ठीक है। अब ख्याति का मूल्यांकन करने के लिए सबसे पहली स्टेप हमारी क्या है? तो सबसे पहली स्टेप में हमें निकालना पड़ेगा औसत लाभ, ठीक है। अब औसत लाभ का फॉर्मूला क्या है? गत 4 वर्षों के लाभ का योग बटे वर्षों की संख्या। औसत लाभ इस प्रकार से निकलेगा। अब हम गत 4 वर्ष के जो लाभ है वो हम देखेंगे। तो 2019 का लाभ हमें छोड़ देना है। कहाँ से स्टार्ट करना है? 18 से। तो 15, 16, 17 और 18, ठीक है। तो यहाँ पर ये 30,000 रुपये क्या है? हानि है। उसके बाद में 20,000 प्लस 28,000 प्लस 32,000, ठीक। और वर्षों की संख्या कितनी है? 4। हल करेंगे, 20, 40, 70, 80, 80 में से 30 चला गया, 50 भागित 4, तो औसत लाभ हमारा आ रहा है 12,500।
ये क्या आ गया हमारा एवरेज प्रॉफिट बारह हजार पाँच सौ। अब प्रश्न में क्या दिया है कि औसत लाभ के ढाई वर्ष के क्रय के आधार पर हमें ख्याति का मूल्य निकालना है। तो अब यहाँ पर ख्याति बराबर, ख्याति बराबर औसत लाभ गुणित क्रय के वर्ष। औसत लाभ आपका आ गया बारह हजार पाँच सौ, क्रय का वर्ष है दो दशमलव पाँच, मतलब ढाई वर्ष। इसका मतलब आप यदि बारह हजार पाँच सौ में ढाई का गुणा करेंगे तो बारह दोनों चौबीस और एक पच्चीस और बारह पाँच सौ का आधा, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा <clears throat> पच्चीस हजार और छः हजार दो सौ पचास को जोड़ देंगे, पाँच और छः ग्यारह, इकतीस हजार दो सौ पचास। ये क्या आ गई आपकी ख्याति आ गई और यही आपका आंसर है। तो इस प्रश्न के अंदर हंड्रेड परसेंट गलती होगी। क्या गलती होगी? उसमें हमें बताया है हमें ख्याति का मूल्यांकन कब करना है, एक जनवरी 2019 को। ख्याति का मूल्यांकन एक जनवरी 2019 को करना है। अब हमारे पास जो लाभ है ये पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह ऐसे चार वर्ष का है, उन्नीस का भी दिया है, लेकिन उन्नीस का लाभ हम शामिल नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि उन्नीस एक जनवरी को लाभ नहीं हो सकता, तो गत वर्ष का लाभ हमें लेना है, गत चार वर्षों का लेना, मतलब एक जन इकतीस दिसंबर यदि बोलते तो हम उन्नीस का लाभ भी शामिल कर दे। तो एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस को यदि हमें लाभ की गणना करना है तो उन्नीस वाले लाभ को हमें छोड़ना पड़ेगा, हम अट्ठारह, सत्रह, सोलह, पंद्रह ये चार वर्ष का लाभ शामिल करेंगे और इसी आधार पर हमारी ख्याति का मूल्यांकन होगा इकतीस हजार दो सौ पचास। क्लियर? लास्ट ईयर ऐसा ही सवाल आया था, लेकिन उसमें क्या दिया था, इकतीस दिसंबर दिया था और आपको उन्नीस का शामिल करना था, उन्नीस, अट्ठारह, सत्रह, सोलह, चार और ऊपर जो पंद्रह है उसको आपको छोड़ देना है, मतलब जो लॉस था पंद्रह का उसको छोड़ना था। अब बच्चों ने क्या किया, चार देखा ही नहीं, सीधे पांच को जोड़ दिया, पांच का भाग दे दिया, औसत लाभ निकाल दिया, क्रय के वर्ष का गुणा करके ख्याति का मूल्यांकन कर दिया। इसलिए आपको जितना सरल प्रश्न लग रहा है उतना सरल नहीं है, उसमें कुछ ना कुछ ट्विस्ट उन्होंने डाला हुआ है। आपको क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना है, क्या ज्ञात करना है, कब ज्ञात करना है, इसको ध्यान देना है। ठीक है, तो ये हमारा क्वेश्चन हो गया ट्वेंटी वन।
आगे बढ़ेंगे हम। ख्याति के मूल्यांकन के बाद अब हमारे पास में इसी में अगला क्वेश्चन आ रहा है कि ए और बी एक फर्म में साझेदार हैं जो दो तीन के अनुपात में लाभ विभाजन करते हैं। उन्होंने सी को एक बटे छह भाग के लिए साझेदार बनाया, उनका चिट्ठा दिया गया है, हमारे सामने दिया है। अब हमें सी के प्रवेश पर निम्नलिखित सहमति बनी। सी पूंजी के लिए चालीस हजार पूंजी लाया, ख्याति के लिए बीस हजार ख्याति लेकर आया। निजी रूप में उसने पुराने साझेदारों को दी है। भाई पूंजी चालीस हजार लेकर आया, उसकी पूंजी खाते में चली जाएगी। ख्याति बीस हजार रुपए निजी रूप में उसने साझेदारों को दिए। जब ऐसा लिखा हो कि निजी रूप में पुराने साझेदारों को देगा तो फर्म की पुस्तकों में उसका कोई लेखा नहीं होता है। ख्याति का मूल्यांकन चौदह हजार किया गया। देनदार पर पांच प्रतिशत संचित का निर्माण किया जाए। संयंत्र का मूल्य दस हजार से बढ़ाया जाए। पुनर्मूल्यांकन खाता बनिए। अब देखिए, आप जब बोर्ड एग्जाम की परीक्षा देने जा रहे हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आप प्रश्न में ये देखिए कि आपसे क्या पूछा जा रहा है। मतलब हमें उस क्वेश्चन के ऊपर ध्यान देना है कि आपसे क्या पूछा जा रहा है। क्या पूछा जा रहा है? पुनर्मूल्यांकन खाता बनाइए। अब बस आपके काम की चीज कौन सी है, तो हमें हमारे काम की चीज देखना है कि पुनर्मूल्यांकन खाते में हम क्या लिखते हैं, संपत्ति के मूल्य में कमी और वृद्धि, दायित्व के मूल्य में कमी और वृद्धि, बस ये दो चीज देखना है। अब यहां पर आपको ये ख्याति से पूंजी से कोई लेना देना नहीं है, आपको तो देखना है कि संपत्ति और दायित्व के मूल्य में कमी और वृद्धि कहाँ हो रही है। तो केवल और केवल आपके दो पॉइंट आपको यहाँ पर एक काम के हैं, आपके दो पॉइंट काम के हैं, और ये दो पॉइंट कौन से हैं, ये वाला, एक तो कि देनदार पर पांच प्रतिशत संचिति का निर्माण किया जाए और संयंत्र का मूल्य दस हजार रुपए से बढ़ाया जाए। बस ये दो पॉइंट। देनदार पर पांच प्रतिशत संचिति मतलब देनदार ये है दिए हैं, और दस हजार का पांच प्रतिशत आपको संचिति बनाना है पांच सौ रुपए की। और देनदारों पर संचिति कहां लिखी जाएगी, डेबिट साइड में, ठीक है, क्योंकि दायित्व में वृद्धि हो रही है। फिर ये संयंत्र का मूल्य दस हजार रुपए से बढ़ाया जाए, तो संयंत्र नब्बे हजार रुपए है और दस हजार रुपए और बढ़ रहा है, तो संपत्ति के मूल्य में वृद्धि हो रही है। तो संपत्ति के मूल्य में वृद्धि क्रेडिट में और दायित्व के मूल्य में वृद्धि के अपोजिट डेबिट में। बस आपको यहां पर ये दो चीजें लिखना है और आपका पुनर्मूल्यांकन खाता कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, यहां पर कोई तारीख नहीं दी गई है, इसलिए सीधा सीधा हम यहां पर क्या बना देंगे, पुनर्मूल्यांकन खाता बना देंगे। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन पूछा है, लेकिन यहाँ क्या है कि आपको जो ख्याति ख्याति की जो प्रीमियम राशि है, साझेदार की जो पूंजी है, वो आपको केवल उन्होंने कंफ्यूज करने के लिए दे दी है।
पुनर्मूल्यांकन खाता। प्रश्न इतना बड़ा है कि आपको देखकर लगेगा कि अरे ये तो बहुत बड़ा करना पड़ेगा, लेकिन आप जब उसको करने जाओगे तो उसमें केवल आपके लिए काम की जो चीजें हैं वो केवल दो ही काम की चीजें हैं। चलिए सबसे पहले तो क्या लिखेंगे हम, डूबत ऋण संचय, तो दस हजार रुपये का पाँच परसेंट, तो दस हजार का पाँच परसेंट कितना बन गया, पाँच सौ रुपये, यहाँ लिख दो। फिर संयंत्र, संयंत्र के मूल्य में दस हजार रुपये की वृद्धि होगी, भाई संपत्ति के मूल्य में वृद्धि होगी तो क्रेडिट, और दायित्व के मूल्य में डूबत ऋण संचय एक दायित्व है, दायित्व के मूल्य में वृद्धि हो रही तो डेबिट। बस ये आपका क्वेश्चन हो गया, कुछ भी नहीं है इस क्वेश्चन के अंदर। आप ये लिखो दस हजार, इधर भी दस हजार, और ये पुनर्मूल्यांकन पर क्या आ गया, लाभ, जो कि साझेदारों के पूंजी खातों में हस्तांतरित हो जाएगा। ये बोर्ड परीक्षा के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। तो अब यहां पर हमारे पास कितना लाभ आ गया, नौ हजार पांच सौ रुपये। अब ये नौ हजार पांच सौ रुपये को जो दो साझेदार हैं उन दो साझेदारों में हमें बांट देना है। कौन कौन है, ए और बी, और दो अनुपात तीन के अनुपात में लाभ हानि को बांटते हैं। सी को एक बटे छह भाग के लिए उन्होंने साझेदार बनाया है। तो यहाँ पर नौ हजार पाँच सौ रुपये जो लाभ आया है वो हमें ए और बी में बांट देना है। क्यों? क्योंकि इस लाभ के ऊपर ए और बी का ही अधिकार है। अब किस अनुपात में बांटेंगे, तो दो अनुपात तीन में, उनका जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशो है दो अनुपात तीन, तो नौ हजार पाँच सौ गुणित दो बटे पाँच, पाँच एकम पाँच, पनम पैंतालीस, उन्नीस दूनू अड़तीस, बी का नौ हजार पाँच सौ गुणित तीन बटे पाँच, उन्नीस दोनों अड़तीस, उन्नीस तिया सत्तावन, ठीक है। तो अड़तीस सौ और सत्तावन सौ।
ये हो गया, ये बन गया हमारा पुनर्मूल्यांकन खाता। ठीक है, दो चीजें लिखना था, संयंत्र के मूल्य में वृद्धि और दायित्व के मूल्य में कमी। अब यहां पर मैं एक फॉर्मूला बता देता हूं। जब भी पुनर्मूल्यांकन खाता बना, बनाएंगे तो मैंने पहले भी आपको एक फॉर्मूला बताया था, ये आप याद रख लेना कि संपत्ति के मूल्य में कमी होगी तो डेबिट, वृद्धि होगी तो क्रेडिट। इसी प्रकार से दायित्व के मूल्य में वृद्धि होगी तो डेबिट और कमी होगी तो क्रेडिट। बस ये चार चीजें आपको याद रखना है और इसी के आधार पर आप पुनर्मूल्यांकन खाता बेस्ट से बेस्ट तरीके से बना सकते हो, किसी भी गलती के बिना। आप देखो यहाँ पर संयंत्र के मूल्य में वृद्धि हो रही है तो हमने क्रेडिट किया। देनदारों पर डूबत ऋण संचय, कई बार बच्चों को पता नहीं रहता है कि डूबत ऋण संचय संपत्ति है कि दायित्व है, यहाँ कंफ्यूजन खड़ा हो जाता है। आप बिल्कुल लिख लो, डूबत ऋण संचय एक दायित्व है। जब भी हम देनदारों पर डूबत ऋण संचय बनाते हैं तो ये दायित्व में वृद्धि हो रही है। ठीक है, और पहले से डूबत ऋण संचय दिया है, नीचे बताया है कि आप इतना रखना है, तो यदि वो कम हो रहा है तो फिर इधर आ जाएगा, संचय में वृद्धि डेबिट में और कमी क्रेडिट में। क्लियर, ये हो गया हमारा ये वाला क्वेश्चन। आगे बढ़ेंगे हम अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 22 ये दिया है कि एक्स लिमिटेड ने एक अंशधारी के 10 रुपए वाले पूर्ण याचित 30 अंशों को जब्त कर लिया। अंशधारी ने आवेदन पत्र के 3 रुपए प्रति अंश तो दे दिए थे, लेकिन आवंटन के 4 और अंतिम याचना के 3 रुपए प्रति अंश नहीं दे सका। अंशों के हरण की पंजी प्रविष्टि कीजिए। अब यहाँ पर अंशों के हरण से रिलेटेड जो पंजी प्रविष्टि है वो हमारी होगी। सबसे पहले तो ये देखना है कि 10 रुपए वाले 30 अंश थे जिसको हरण किया गया। अब उसने क्या क्या भुगतान किया था, क्या भुगतान नहीं किया था, तो अंशधारी ने आवेदन के 3 रुपए दिए थे, लेकिन आवंटन के 4 और अंतिम याचना के 3 रुपए का भुगतान नहीं किए। 3, 4, 3, 7 और 3 10, मतलब कंपनी ने उसके अंशों के हरण करते समय कितने पैसे मांग लिए थे, 10 रुपए। तो पूरे 10 रुपए मांग लिए थे, लेकिन उसने केवल 3 रुपए का भुगतान किया, आवंटन और फर्स्ट और फाइनल कॉल का भुगतान नहीं किया। हमें अंशों के हरण की पंजी प्रविष्टि करना है, 10 रुपए वाले 30। ठीक है, चलिए ये क्वेश्चन हम कर लेते हैं। डेट पर्टिकुलर, चलो।
जनरल प्रविष्टि, दिनांक, विवरण, खाता पृष्ठ, डेबिट और क्रेडिट, सबसे पहला, ठीक है। अब यहाँ पर अंश पूंजी, जब भी अंशों का हरण होगा तो अंश पूंजी खाता क्या होगा, डेबिट होगा। कितने अंश हैं, तीस अंश हैं, दस रुपए प्रति अंश तो तीन सौ, ठीक है। तो सबसे पहला अंश आवंटन खाते से, तो अंश आवंटन की चार रुपए के हिसाब से तीस अंशों की तीस गुणित चार एक सौ बीस रुपए, ठीक। फिर अंश प्रथम व अंतिम याचना से तीन रुपए वो, तो नब्बे रुपए वो, और अंश हरण खाते से तो तीन रुपए उसने आवेदन के दिए थे, मतलब नब्बे रुपए, तो बारह नौ इक्कीस नौ तीस, ये तीन सौ पूरा हो गया अंशों का हरण, ठीक है। ये हमारी एक अंश अंशों के हरण से रिलेटेड केवल एक ही प्रविष्टि होना है। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा उसको मैं स्पष्ट कर दूं, आपको समझ में नहीं आया होगा। आवेदन पर कितने पैसे मंगाए, तो आवेदन पर पैसे मंगाए उन्होंने तीन रुपए, आवंटन पर चार रुपए, फर्स्ट एंड फाइनल कॉल पे तीन रुपए। अब उसने ये नब्बे रुपए तो चुका दिए थे, लेकिन ये एक सौ बीस रुपए का भुगतान नहीं किया और ये नब्बे रुपए का भी भुगतान उसने नहीं किया। तो जिसका भुगतान नहीं किया जाता उसको यहाँ लिखते हैं हम अंश आवंटन खाते से, अंश प्रथम और अंतिम याचना खाते से। और जिसका उसने भुगतान किया है कंपनी उस राशि को जब्त कर लेती है, वो जाती है अंश हरण खाते में, तो नब्बे रुपए वहां चला गया। ये हमारी अंश हरण से रिलेटेड जनरल प्रविष्टि होगी, ठीक है। तो <clears throat> ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 21 तक का। अब इसके आगे के जो दो तीन क्वेश्चन हैं वो हम इसके आगे वाली क्लास में करेंगे, ठीक है। अगली क्लास में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।